बांझ जेठानी। अमिता और सुनीता आपस में देवरानी जेठानी होती हैं। शादी के कई साल बाद भी अमिता को कोई औलाद नहीं होती, लेकिन शादी के एक साल में ही देवरानी सुनीता को एक प्यारा सा बेटा होता है।
अरे सुनीता, तू तो सीधी है, क्या सारा दिन अपने बच्चे को उस अमिता की गोद में डाली रहती है? देखती नहीं, खुद का बच्चा तो है नहीं। अरे कहीं तेरा बच्चा भी।
कैसी बात कर रही है माँ जी, अभी उनकी शादी को भी तो सिर्फ पाँच साल ही हुए हैं। कई लोगों को तो दस दस साल बाद भी बच्चे होते हैं। सास को सुनीता की बात अच्छी नहीं लगती, वो अमिता के पास जाती है।
देख अमिता, घर का काम कराकर सुनीता का एक तो छोटा बच्चा, वो बेचारी घर को चिराग भी दे और सारा दिन किचन में खटती रहे और ऊपर से तू आराम करे।
दीदी, खाने में क्या बनाना है दोपहर को? मैं किचन में जा रही हूँ। अरे नहीं नहीं, मैं हूं ना, मैं खाना बना लूंगी। अरे खाना आप बनाएंगी तो मुन्ने को कौन पकड़ेगा?
अरे तू पकड़ेगी, मैं पकड़ूंगी। भाई माँ ही तो मुन्ने को पकड़ती है, तू काम करे और ये मुन्ने के नाम पर आराम।
अरे नहीं नहीं माँ जी, मैं माँ हूँ माना, लेकिन अमिता दीदी का प्यार भी कम नहीं है। सारा दिन भी नहीं खिलाएंगी तो रात को नींद नहीं आएंगी इन्हें।
अरे तो दूसरे की औलाद तो दूसरे की होती है ना। ला अमिता, मुन्ने को मुझे दे दे।
लेकिन जैसे ही मुन्ने को सास गोद में लेना चाहती है, वो उनके पास जाने से इनकार कर देता है।
अरे काला जादू कर दिया है इसने, बच्चा किसी के पास आ ही नहीं रहा है भाई।
माँ, इसे काला जादू नहीं प्यार कहते हैं, जो दीदी मुन्ने से करती हैं।
अरे हाँ हाँ, हम तो दुश्मन है ना इसके, जो ये हमारे पास नहीं आ रहा है। अरे सगी दादी हूँ मैं, पूरी की पूरी कोठी इसी के नाम कर जाऊंगी। अब बोल, अब भी प्यार है क्या इससे?
अमिता को सास की बात पर गुस्सा आ जाता है। वैसे भी माँ जी, पूरे घर में यही एक चिराग है, तो आप इसे दे या ना दे, सारा कुछ इसी का है, चाहे वो मेरा भी क्यों ना हो।
हाँ हाँ, अभी तो बड़ी जबान चल रही है, लेकिन जब घर पूरा इसके नाम होगा ना तब पता चलेगा।
अमिता और सुनीता दोनों ही मिलजुल कर रहती थी, इसलिए सास की बात का दोनों को ही बुरा ना लगता। मिलजुल कर काम करती और हंस खेल कर रहती।
अरे बेटी, तेरी दोनों भाभियों ने तो मुझे साइड कर रखा है। अरे दोनों में इतनी पटती है कि मुझे तो डर लग रहा है कहीं एक दिन ये दोनों मेरी बात मानने से इनकार ही ना कर दे।
अरे तो खेल खेलो और दोनों को अलग कर दो, इस पे कौन सा गणित लगाना है माँ?
हाँ हाँ, ये तो है, चल देख लेती हूँ मैं।
अगले दिन सास धीरे से एक लाल पेन लेकर मुन्ने के बदन में लगा देती है और लोगों को बुलाकर हंगामा करती है।
अरे देखो देखो, ये क्या हो रहा है मुन्ने के शरीर में।
अरे ये क्या हो गया मेरे बेटे को, मैं अभी इसे लेकर डॉक्टर के पास जा रही हूँ।
अरे ना दीदी, परेशान मत हो, मैं तैयार कर देती हूँ और कैब बुला लेती हूँ, बाद में ले जाइए आप इसे।
अरे बेटा तेरा है, वो क्यों ले जाएगी? वैसे भी ये डॉक्टर का नहीं तांत्रिक का मसला है। किसी ने मुन्ने पर जादू करने की कोशिश की है जिससे वो मुन्ने को मार ले।
सुनीता ये सुनकर रोने लगती है। कौन मेरे मुन्ने को मारने की कोशिश करेगा माँ जी? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। सास अमिता की तरफ देखकर कहती है,
अरे वही जिसकी खुद की औलाद ना हो।
आह, कैसी बात कर रही हैं माँ जी आप, मैं क्यों मारूंगी अपने ही बच्चे को, वो तो मेरे बेटे जैसा है।
अरे बेटे जैसा है, बेटा तो नहीं है ना। वैसे भी मैंने तांत्रिक को फोन कर दिया है।
थोड़ी देर में वहां तांत्रिक आ जाता है।
हे भगवान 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 भगवान, बच्चे की जान को खतरा है, खतरा है, खतरा है। इसके ऊपर किसी बांझ औरत ने काला जादू कर रखा है, रखा है, रखा है। लगता नहीं ये बच्चा कभी ठीक भी हो पाएगा, पाएगा, पाएगा।
नहीं नहीं, मेरे बेटे को बचा लीजिए। अमिता दीदी, आप इतना गंदा सोचेंगे मुन्ने के लिए, मैंने सोचा भी नहीं था। अरे कैसी बात कर रही हो सुनीता, मैंने तो मुन्ने को माँ से बढ़कर प्यार किया, ये सोचो भला मैं ऐसा क्यों करूंगी। लेकिन बेटे के प्यार में पागल सुनीता सास के जाल में फंस जाती है। दीदी, आज से आप और मैं अलग हैं, मेरी रसोई अलग, आपकी अलग, और आज के बाद मुन्ने को छूने की क्या, देखने की भी कोशिश मत करिएगा। अमिता सुनीता को समझाने की कोशिश करती है पर कुछ नहीं होता। अगले रोज,
ला सुनीता, मैं मुन्ने को नहला कर तैयार कर देती हूँ।
नहीं नहीं माँ जी, मैं नहला देती हूँ। लेकिन जैसे ही वो मुन्ने को नहलाने लगी, पेन के निशान एक एक करके निकल गए। अरे माँ जी, ये तो किसी ने पेन से निशान बनाए थे, देखिए जैसे ही मैंने मुन्ने को नहलाया सारे निकल गए।
अब अरे नहीं नहीं बहू, ये तो बाबा का कमाल है कि बच्चे के ऊपर से ये साया धुल गया।
लेकिन ये क्या माँ जी, मुन्ना तो रोया ही जा रहा है, न खा रहा है न दूध पी रहा है, बस चाची चाची कर रहा है।
अरे इतनी जल्दी उसका भूत नहीं उतरेगा इसके सर से, मार मार कर खिला।
जी माँ जी। लेकिन सुनीता का बेटा, जिसे अमिता से बेहद प्यार था, वो उसके पास जाने की जिद में ना खा रहा था ना पी रहा था। उसकी हालत बिगड़ती ही जा रही थी। हार कर एक दिन, माँ दीदी दिखाई नहीं दे रही है, क्या वो मायके चली गई है क्या?
अरे क्या पता कहाँ गई, रुक बड़कू से पूछती हूँ। ए अमिता कहाँ है?
माँ जल्दी पता करिए ना दीदी कहाँ है, मुन्ने की हालत दीदी के लिए खराब होती जा रही है। सुनीता मुन्ने को लेकर नीचे अमिता के पास जाती है। अमिता बिस्तर पर पड़ी होती है, वो कमजोर सी दिखती है। बड़ी आराम से सो रही हैं आप, यहाँ मुन्ने की तबीयत खराब हो रही है। वो जैसे ही अमिता को छूती है, अरे दीदी ये क्या हो गया, आपकी तबीयत तो काफी खराब है।
मुन्ने के बिना मैं नहीं रह सकती सुनीता, मैं उसके बिना नहीं रह सकती। मैं कसम खाकर कहती हूँ, मैंने मुन्ने को मारने की ऐसी कोई कोशिश नहीं की। मैं तो खुद मुन्ने के बिना मर जाऊंगी।
मुन्ना आप ही का तो है दीदी, मुझे माफ कर दीजिए। ये पकड़िए अपना बेटा।